आपके पास samsung galaxy s24 है, 24 सीरीज़ का कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप screen time की सेटिंग कैसे कर सकते हैं फ़ोन में, या फिर एप्लीकेशन पर टाइमर सेट कैसे कर सकते हैं, रिमूव कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए आप सेटिंग पे जाएंगे, स्क्रॉल कर लेंगे और यहाँ पे आपको, अ, digital wellbeing and parental control का ऑप्शन मिलेगा, क्लिक कर लेंगे। यहाँ पे screen time गोल होता है, अ, जैसे कि अगर आपने सेट कर रखा है तो आप इस पर क्लिक करके इसको रिमूव कर लेंगे। यहाँ से डिलीट गोल पे क्लिक किया, डिलीट कर दिया। और आपके फ़ोन में कुछ इस टाइप से ऑप्शन आता है, सेट करना है तो सेट कर देंगे। तो ये चीज़ सेट करेंगे ना टाइमर, तो ये आपकी स्क्रीन के लिए काम करेगा, ये पूरे मोबाइल की स्क्रीन पे, सारी एप्लीकेशन के लिए, सारे फंक्शन के लिए। मोबाइल की स्क्रीन आप कितनी देर चलाते हैं उसका टाइमर है ये। जैसे कि आपने सेट कर दिया यहाँ पे 2-3 घंटे का टाइम कि आप पूरे 24 घंटे में 2 ही 3 घंटा इसको यूज़ कर सकते हैं। तो जस्ट एग्जांपल मैंने 4.5 घंटे का टाइम डन कर दिया। अभी मेरी स्क्रीन 4.5 घंटा ही चलेगी एक दिन में, जिसमें से मैं इतना दिन, अ, इतना टाइम यूज़ कर चुकी हूँ, 38 मिनट इतना टाइम बचा हुआ है मेरे पास। ये हो गया स्क्रीन का ऑप्शन। अब स्क्रीन का ऑप्शन आपको चेंज करना है तो चेंज, चेंज यहाँ से कर सकते हैं, डिलीट करना है तो डिलीट कर सकते हैं। अब बारी आ जाती है ऐप टाइमर की। किसी एप्लीकेशन पे लगाना है टाइमर तो आप इस पे क्लिक कर लेंगे। तो यहाँ पे जैसे कि, अ, गेम को मेरे को टाइमर सेट करना है, क्योंकि गेम में लत लग जाती है किसी को भी अगर देते हो खेलने के लिए। तो सेलेक्ट कर लिया, सेट टाइमर पे क्लिक कर लिया। अब इस टाइमर को आप कितनी देर एक दिन में 24 घंटे में यूज़ करना चाहते हो, मतलब एप्लीकेशन को, जैसे 2 घंटे का टाइम सेट कर दिया। डे भी सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे पर डे को ऐसे रहने देंगे और जिस दिन नहीं चाहिए उस दिन आप इसको अनचेक कर देंगे, लेकिन मैं सब दिन को चेक मार्क करके डन पे क्लिक कर दूंगी। अब यहाँ 2 घंटे का टाइमर मेरा सेट हो गया है गेम का, और जब भी मैं गेम यूज़ करूँगी तो पूरे 24 घंटे में 2 ही घंटा मिलेगा इसकी स्क्रीन को यूज़ करने का। और जैसे ही 2 घंटा कंप्लीट हो गई इसकी स्क्रीन काम करना बंद कर देगी। गेम की, गेम की बात कर रही हूँ मैं। अब यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा ऐप टाइमर कितना बचा है, कितना यूज़ किया है, वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। और आपको हटाना है तो हटाने के लिए भी सेम चीज़, इसको चेंज कर सकते हैं और यहाँ पे गोल्स को डिलीट कर सकते हैं। सेटिंग पे जाएंगे तो यहाँ से आप डिलीट कर लेंगे या फिर इस पे क्लिक करेंगे ना, इसको कैंसिल कर देंगे, ऐप टाइमर पे क्लिक करेंगे। जब ऐसे आ जाएगा तो यहाँ पे जाके आप डिलीट कर सकते हैं इधर से भी। तो ये डिलीट हो गया है। तो ऐसे करके आप सेट कर सकते हैं और रिमूव कर सकते हैं। इसी टाइप की इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।